नमस्कार, money मंत्र में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अजय मिश्र। अब जबकि एक स्थायी सरकार बन चुकी है, एक मजबूत सरकार बन चुकी है, अगले पांच सालों में आपका निवेश कहां होना चाहिए? क्या आगे आने वाले दिनों में मानसून देश की अर्थव्यवस्था के लिए सबसे बड़ी चुनौती है? क्या उस पर हमें निगाह रखना चाहिए? आगे जाते हुए बारिश से ठीक पहले सोने चांदी के दाम में किस तरह की गिरावट या फिर उठापटक देखने को आपको मिल सकती है? कमोडिटी की दुनिया की तमाम बड़ी खबरें आज हम चर्चा करेंगे और money मंत्र में आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये पूरा का पूरा जो कमोडिटी स्पेस है वो आपके लिए क्या लेकर के आ रहा है। जो कच्चे तेल की कीमतें हैं उसमें थोड़ी सी गिरावट ज़रूर देखने को मिली है, लेकिन आगे इसका भविष्य क्या है? क्या ये अभी भी भारत की अर्थव्यवस्था के लिए खतरा है जो कि बाद में आगे चल करके हमें कुछ नई रणनीति पर विचार करने पर विवश कर सकता है? इस तमाम मुद्दों पर हम बात करने के लिए आज हमारे साथ है वंदना भारती, जो कि हेड ऑफ रिसर्च हैं एसएमसी कमोडिटीज में। बहुत बहुत धन्यवाद वक्त निकालने के लिए। और ये फोन इन प्रोग्राम है, सीधे आपके जरिए भी हम जुड़ेंगे। शून्य एक एक दो तीन शून्य नौ सात छः चार आठ और दो तीन शून्य नौ सात छः चार सात, ये दोनों डेडिकेटेड फोन लाइन्स हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं सीधे अगर कमोडिटी से जुड़ा कोई भी सवाल है। वंदना जी धन्यवाद आपका एक बार फिर से। सबसे पहले तो यही कि अब स्थायी सरकार, कमोडिटी बाजार को उम्मीद क्या थी और क्या कुछ रिफॉर्म्स की उम्मीद है आपको नई सरकार से?
अ, ये तो अ, है कि जब से एनडीए टू आई है तो एक पॉजिटिव मैसेज गया है और फाइनेंशियल मार्केट ने अ, स्वागत किया है इसका। अ, मेरे ख्याल से जहाँ जो भी प्रोजेक्ट्स यहाँ पे चल रहे थे वो यहाँ पे स्मूथली यहाँ पे रन होंगे और न्यू प्रोजेक्ट्स भी यहाँ पे आएंगे। और जो रिफॉर्म्स हुए थे इसमें अ, मुझे लग रहा है कि इस बार कुछ स्ट्रॉन्ग स्टेप्स भी लिया जा सकता है, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हो या फिर जनरल जो डेवलपमेंट की बातें हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लग रहा है कि कमोडिटीज़ में जो डिमांड है, जो रॉ मटेरियल्स हैं या क्रूड हैं, ये सारी जो डिमांड्स हैं वो यहाँ पे बढ़ेंगी, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की जो बातें हैं वो एक बार फिर से यहाँ पे पटरी पे आ रही हैं। और जो विदेशी ताकतें हैं या कह सकते हैं जो मेजर इकोनॉमीज़ हैं, उनका भी एक बार अब जो नज़र है वो इंडिया की तरफ है। और जो इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज़ हैं ये नए इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज़ की तरफ बढ़ रहा है, क्योंकि धीरे धीरे हम चाइना में देख रहे हैं कि एक बार वो स्लो डाउन के ग्रुप में आ रहा है।
हम्म।
और एक जो ट्रेड वॉर है उसका फ़ायदा भी एक स्टेबल गवर्नमेंट आई है, ट्रेड वॉर है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पे एक दो फायदे हैं, यहाँ पे स्टेबल गवर्नमेंट है और ट्रेड वॉर है।
हम्म। हम्म।
तो हमारे यहाँ पे जो कुछ इम्पोर्ट्स हैं, जो हमारे यहाँ का एक्सपोर्ट बढ़ सकता है, और कुछ जो बाहर के इम्पोर्ट्स हैं जैसे यूएस के हैं या चाइना से भी हमारा नया समीकरण निकल सकता है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे ट्रेड इम्प्रूवमेंट जो होगी वो फ़ायदेमंद।
तो आपने आपने जो ट्रेड वॉर का जिक्र किया, अब ये देखिए क्रूड ऑयल के जो शॉर्ट्स हैं हमारे जो प्रोड्यूसर हैं उन्होंने प्ले कर दिया। अब हम क्रूड ऑयल पर ही चर्चा करना चाहते हैं। जो, जो कच्चे तेल की स्थिति है, अभी यूएस में प्रोडक्शन थोड़ा सा बढ़ा जिसकी वजह से थोड़ा सा नरमी देखने को मिल रही है, लेकिन जियोपॉलिटिकल जो सिचुएशन है वो पूरी दुनिया की है क्या, और आगे जाते हुए क्या अभी भी हमारे लिए चैलेंज है?
अ, सबसे पहले तो अजय जी, बहुत सबसे ही बड़ी पॉलिटिकल और पावरफुल कमोडिटी है और बहुत पावरफुल जो देश हैं ये इसमें इन्वॉल्व हैं और इस पर समीकरण बदला है।
हम्म। हम्म।
पहले जब भी सप्लाई टाइटनेस होती थी तो यूएस और सऊदी अरेबिया में बहुत अच्छे संबंध थे, तो जब भी यहाँ पे सप्लाई टाइटनेस पड़ती थी तो यहाँ पे क्रूड में सऊदी उसको मेंटेन करता था और प्रोडक्शन लेवल को इंक्रीज करता था।
हम्म।
यहाँ पे एक देखें तो ये एक समीकरण टूटा है और ओपेक के साथ अब रशिया भी आया, तो जब रशिया और प्लस ओपेक ने जब प्रोडक्शन कट किया तो ये काफ़ी इफेक्टिव था।
हम्म हम्म।
और यहाँ पे मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से यूएस में प्रोडक्शन बढ़ा है वो यहाँ पे बाजार को कॉम्पेंसेट कर रहा है और स्मूथ कर रहा है सप्लाई साइड को। दूसरी चीज़ ये है कि वेनेजुएला और ईरान में जिस तरीके से प्रतिबंध लगे उसका भी असर यहाँ पे आया, भारतीय बाजार में भी आया और पूरे विश्व अर्थव्यवस्था पे आया और क्रूड तब सेवेंटी डॉलर के करीब यहाँ पे ट्रेड होने लगा। लेकिन ओवरऑल अगर सप्लाई की बात करें तो मुझे लग रहा है जो सप्लाई साइड है वो स्मूथ है और एक रेंज रहना चाहिए डब्ल्यूटीआई का यहाँ पे 55 से लेके 70 डॉलर तक।
हम्म। तो अभी आ, क्या कोई इन्वेस्टमेंट करने की सोच सकता है अगर मान लीजिए, और अगर करना चाहे कोई आ, तो उसके लिए क्या कितना होराइजन लेकर के चलना पड़ेगा, उसके लिए तरीका क्या है? बहुत सारे लोग जानते नहीं हैं कि अगर आप क्रूड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके पास ऑप्शंस क्या हैं।
जी जी, यहाँ पे आप फ्यूचर्स के थ्रू यहाँ पे कर सकते हैं और मुझे लग रहा है यहाँ पे कि थोड़ा सा यहाँ वेट करना होगा और करेक्शन का काफ़ी करेक्शन यहाँ पे आया है। फोर्टी सेवन, फोर्टी फाइव हंड्रेड के रेंज से ये कमोडिटी यहाँ पे 4000 के स्तर पे आई है और जिस तरीके से गिरावट थी, ट्रेड वॉर का भी इम्पैक्ट था, इन्वेंट्रीज यूएस में बढ़ रही थी, फिर सऊदी का यहाँ पे स्टेटमेंट आया था कि यहाँ पे प्रोडक्शन लेवल को बढ़ाया जा सकता है। 25-26 जून को वियना में एक बहुत इंपॉर्टेंट बैठक है, वहाँ पे क्रूड ऑयल के मार्केट का यहाँ पे डायरेक्शन तय होगा।
हम्म हम्म।
लेकिन मेरे ख्याल से यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन ड्यू है और 3900 के लेवल पे, 39, 35, 50 के लेवल पे एक बार एमसीएक्स क्रूड में यहाँ पे निवेश किया जा सकता है। बहुत ज़्यादा अपसाइड ना लेके यहाँ पे 4125, 4150 तक का यहाँ पे टारगेट रखना चाहिए और नीचे एक स्टॉप लॉस क्रिएट करना होगा। स्टॉप लॉस होता है जो आप मैक्सिमम यहाँ पे अपना जो प्रिंसिपल अमाउंट है कितना आप यहाँ पे लॉस साइड में रखने की रिस्क ले सकते हैं यहाँ पे। तो मेरे ख्याल से एक बार 3825 का स्टॉप लॉस लेके यहाँ पे रखना चाहिए क्रूड में। तो ये स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए और इसका जो ड्यूरेशन होगा वो करीब मुझे लग रहा है कि 2 से 3 हफ्ते तक का हो सकता है।
हम्म। अब चलिए बीकानेर चलते हैं और सोनी हमारे साथ जुड़े। नमस्कार, आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
सर मेरा एक प्रश्न था कि अगर क्रूड ऑयल बढ़ता है तो सोने चांदी में निवेश बनता है, क्योंकि शेयर बाजार तो बहुत हायर लेवल पे है, चालीस हजार और बारह हजार का निफ्टी है सर।
हम्म जी
सर कौन सी कमोडिटी में निवेश करना चाहिए? सोना चांदी यहाँ से बढ़ेगा अगर क्रूड ऑयल अगर बढ़ता है कि घटेगा?
बढ़िया सवाल किया आपने, बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपने तीनों मार्केट्स का जो कोरिलेशन है वो आप समझना चाहा और बहुत सारे लोगों को फायदा भी होगा। सोनी, बीकानेर से जुड़ने के लिए धन्यवाद।
आ, सही में बहुत बढ़िया क्वेश्चन था ये। आ, यहाँ पे एक राय रहेगी कि इक्विटी मार्केट में जब जब आउटलुक को लेके अच्छा स्ट्रॉन्ग आउटलुक आता है तो वहाँ पे हम देखते हैं कि ये मार्केट आउट परफॉर्म करती है, जबकि हम गोल्ड को बोलते हैं कि ये सेफ हेवन बाइंग है, खराब समय का साथ ही हमने सोने को बोला है। और यहाँ पे इक्विटी मार्केट में खराब समय तो नहीं है, लेकिन हम कह सकते हैं कि रैली ओवर स्ट्रेच्ड है और एक करेक्शन यहाँ पे एक्सपेक्टेड है। और तरीका भी यही है कि बहुत ज़्यादा हाई पे निवेश नहीं करना चाहिए, रिटर्न जो होता है risk reward return ratio poor हो जाता है। तो मेरे ख्याल से चाहे निफ्टी हो या सेंसेक्स हो, थोड़ा सा यहाँ करेक्शन का वेट करें और वहाँ पे निवेश करें। सोने की अगर बात की जाए तो सोने में ऑलरेडी सर यहाँ पे बहुत गिरावट है और मेरे ख्याल से ये जो है आ, मई जून जुलाई का महीना थोड़ा सा स्लगिश होता है सोने के लिए। आपको यहाँ पे तीस हज़ार सात सौ आठ सौ तक का जो भाव है वो यहाँ पे मिलेगा, वहाँ पे आप निवेश करिए। और एक चीज़ ध्यान रखिए कि ये थोड़ा सा अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी होगा तो भी मेरे ख्याल से अच्छा है। ऊपर के साइड में मुझे लग रहा है कि सोना एक बार इकतीस हज़ार सात सौ आठ सौ तक आ सकता है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे डाउन साइड है। थोड़ा और डाउन साइड का वेट करिए, वहाँ पे निवेश करिए। इकतीस हज़ार सात सौ आठ सौ रुपये का आप यहाँ पे कर सकते हैं, टारगेट लेके चल सकते हैं। स्टॉप लॉस मेंटेन करना होगा यहाँ पे तीस हज़ार चार सौ रुपये का। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप फिजिकल मोड में या ईटीएफ मोड में जाना चाहते हैं तो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म नज़रिया यहाँ पे रखें। मुझे लग रहा है कि अगर इस साल की बात की जाए तो सोने में फिर से एक बार बत्तीस हज़ार आठ सौ तक का जो लेवल है वो आते हुए हम देख सकते हैं और ये मिलेगा मेरे ख्याल से सेकेंड हाफ ऑफ 2019 में, जबकि यहाँ पे फिजिकल डिमांड की शुरुआत होती है शादी और त्यौहार के सीजन की शुरुआत के साथ।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से तीस हज़ार आठ सौ तक का टारगेट जो है या तैंतीस हज़ार का लेके चलिए और लोअर लेवल है अभी तो यहाँ पे आप बाई करके चल सकते हैं।
ठीक है, इस वक्त हम गोल्ड और सिल्वर के शॉर्ट चला सकते हैं। आपका, आपको सुन करके बहुत सारे जो महिलाएँ हैं वो अपने अपने घर में शायद डिस्कस कर रही होंगी कि अभी हम ये खरीदना चाहिए या नहीं। अगर कोई ये बोलता है कि हमें जेवरात खरीदने हैं और अभी दाम कैसे हैं खरीदने के लिहाज से, कंजम्पशन के लिहाज से, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
जी। यहाँ पे यही सलाह रहेगी कि गोल्ड और सिल्वर ने काफ़ी ऊंचाई देखा, 40 परसेंट का रिटर्न हम लोगों ने क्रूड में आते हुए देखा है। क्रूड ने भी अच्छा रिटर्न दिया, सिल्वर में भी एक रेंज बाउंड मूवमेंट थी, लेकिन गोल्ड में हम लोगों ने काफ़ी एक सेफ हेवन बाइंग आते हुए देखा था। और करेंसी में जिस तरीके से फ्लक्चुएशन आ रहा उसका एक फ़ायदा मिल रहा है गोल्ड को। और अगर I N R यहाँ पे अभी अप्रिशिएट होता है, अगर वो sixty nine sixty eight point five की तरफ जाता है तो गोल्ड प्राइसेस में हम और गिरावट देख देख सकते हैं।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से जो महिलाएं हैं वो थोड़ा सा यहाँ पे वेट करें। तीस हज़ार पाँच सौ से आठ सौ तक का मुझे लग रहा है कि चौबीस कैरेट का भाव मिलेगा। और मुझे लग रहा है अगर बाईस कैरेट की बात की जाए तो तीस हज़ार दो सौ एक सौ का जब लेवल आता है तो यहाँ पे आप निवेश करें। और मुझे लग रहा है कि अगर साल दो साल, क्योंकि सोना जब हम जेवरात लेते हैं तो वो हम बेचने के इरादे से नहीं लेते कि हमें दो महीने में बेच देना है, वो हम थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं। तो मुझे लग रहा है कि साल दो साल की बात की जाए तो यहाँ पे thirty four thousand, thirty five thousand का जो लेवल है वो आते हुए हम देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो करेंसी मार्केट का माहौल है वो यहाँ पे फ्रेजाइल है।
और अब वो बड़ा सवाल जिसका सभी लोग शायद इंतज़ार कर रहे होंगे, मानसून की स्थिति क्या है और आगे जाते हुए एक्सपर्ट्स क्या बोल रहे हैं, एग्रीकल्चर पे इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है और क्या ये साल चैलेंजिंग होने जा रहा है?
अजय जी, दो तीन चीज़ें मैं बड़ा ध्यान रखती जब मानसून की बात आती है। एक तो बोल रहे हैं कि एवरेज से थोड़ा सा यहाँ पे लग रहा है कि थोड़ी सी कम मानसून जो है वो आ सकती है यहाँ पे, और एजेंसीज में थोड़ा सा डिफरेंस आता है।
हम्म हम्म
जब मैं देखती हूँ कि स्काईमेट और आईएमडी का, तो 2-3 परसेंट का फ़र्क होता है यहाँ पे। और दूसरी बात यह है कि जब भी मानसून की बात होती है तो टाइमिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म
अब खेती वाले इलाके में बारिश नहीं हो रही और रिहायशी इलाके में बारिश हो रही है बिल्कुल, लेकिन मानसून का स्तर जो है वो अच्छा आएगा। तो मेरे ख्याल से टाइमिंग क्या है, बुआई के समय में मानसून हो रही है या नहीं, ये इंपॉर्टेंट है। और एरिया क्या है, मेरे ख्याल से मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र वगैरह में मानसून का थोड़ा सा जो स्थिति थोड़ी सी ख़राब यहाँ पे रहेगी, उसका असर हम देख सकते हैं ऑयल सीड्स पे आते हुए अगले साल में। तो मेरे ख्याल से कुछ कमोडिटीज़ है जिन पे इसका इम्पैक्ट आएगा। हालांकि काफ़ी यहाँ पे मतलब स्टॉक्स पोजीशन है यहाँ पे, हम मतलब काफ़ी कंफर्टेबल सिचुएशन में है।
हम्म हम्म हम्म
साथ में गवर्नमेंट इंपोर्ट को, इंपोर्ट ड्यूटी से इस चीज़ों को काफ़ी हद तक कंट्रोल करती हैं। तो मेरे ख्याल से मानसून जो है वो एवरेज से थोड़ा सा बिलो रहने की यहाँ पे संभावना है। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आ, फसल के मामले में।
हम्म।
तो मुझे लग रहा है कि पल्सेस पे, ऑयल सीड्स पे थोड़ा सा यहाँ पे जो फ़र्क है वो पड़ सकता है।
तो और फूड इन्फ्लेशन को लेकर के आप लोगों की क्या राय है? क्या क्या वो जिस तरह से एक एक लेवल पे रहे हैं, सबड्यूड लेवल पे रहे हैं, क्या कहा जाए कि ग्राहकों के लिए काफ़ी ठीक ठाक रहे हैं, क्या एक आध साल दो साल उसी लेवल पे रहेंगे या फिर थोड़ा सा अपटिक देखने को मिल सकता है?
अब मुझे लग रहा है कि फूड इन्फ्लेशन में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा, क्योंकि नेफेड ने काफ़ी मतलब प्रोक्योरमेंट की है यहाँ पे, हैफेड हो नेफेड हो, इन्होंने काफ़ी प्रोक्योरमेंट किया है और जो रिजर्व्स है हमारे पास वो यहाँ पे है।
हम्म
और शुगर की बात की जाए, शुगर में हम कंफर्टेबल हैं। वीट में कह सकते हैं कि वीट में एक थोड़ा सा कंसर्न यहाँ पे बनता है, एसेंशियल कमोडिटीज़ और प्राइसेस बहुत हायर साइड गई हैं।
हम्म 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 हम्म।
मेज़ में एक कंसर्न है, लेकिन मुझे लग रहा है कि बाकी ऑयल सीड्स या पल्सेज ले ले, इसमें कह सकते हैं कि बड़ा पॉजिटिव चेंज है इंडियन इकोनॉमी में। यहाँ पे स्टॉक्स हमारे कंफर्टेबल है, तो मुझे बहुत ज़्यादा वो नहीं लग रहा है। सब्जियों के दाम थोड़े बढ़ सकते हैं।
पुणे चलते हैं और शशि हमारा इंतजार कर रहे हैं। नमस्कार शशि, धन्यवाद वक्त निकालने के लिए, सवाल करने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए। सवाल कीजिए।
मेरा क्वेश्चन ये था कि अ, मैंने स्मॉल कैप और मिड कैप के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है L N T emerging business fund लेकिन दो साल से वो अमाउंट बढ़ नहीं रहा है तो अ, अभी मैं नया इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करूँ उसमें अ, तो मैंने कोटक म्यूचुअल फंड में किया था दैट हैज़ इंक्रीज लेकिन ये जो स्मॉल एंड मिड कैप का जो फंड है वो बढ़ नहीं रहा है तो मैं लमसम में उसमें इन्वेस्टमेंट कंटिन्यू करूँ कि अ, अभी उसको होल्ड करके रखूँ मैडम?
हम्म। तो सर, अगर आपका ये सवाल ये होता कि मैं म्यूचुअल फंड से निकल करके किसी कमोडिटीज़ में जाना चाह रहा हूँ, तो शायद वंदना जी इसका बेहतर जवाब दे सकती थी। आज के प्रोग्राम में हम कमोडिटी से जुड़ा हुआ सवाल ले रहे हैं, लेकिन वंदना जी फिर भी अगर आप कुछ कमेंट करना चाहें।
एक चीज़ यहाँ पे पॉजिटिव है अजय जी, म्यूचुअल फंड्स में, क्योंकि यहाँ पे मार्केट बहुत हाई पे है तो थोड़ा सा रिटर्न का यहाँ पे इशू है, लेकिन म्यूचुअल फंड्स में है कि जैसे थोड़ा करेक्शन आता है तो फ्रेश इन्वेस्टमेंट की यहाँ पे बहुत ज़रूरी ज़रूरत है और मुझे लगता है कि बहुत हायर साइड पे, हायर एनएवीज पे इनका इन्वेस्टमेंट है।
हम्म।
दूसरी चीज़ यह है कि खुशखबरी है कि कमोडिटी में म्यूचुअल फंड्स अलाउ किया गया है, तो यहाँ पे कमोडिटी भी यहाँ पे कवर हो रहा है म्यूचुअल फंड्स में सर, और यहाँ पे आप निवेश कर सकते हैं जिसमें कि कमोडिटी में एक्सपोजर होगा। तो जिस तरीके से मार्केट में फ्लक्चुएशंस आते हैं, तो जैसे गोल्ड में अलाउड है, ईटीएफ में अलाउ है, सिल्वर में आ, यहाँ पे एक्सपोजर मिल सकता है। तो मेरे ख्याल से ऑलरेडी जो कमोडिटी रिलेटेड यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स होंगे उसमें जाके आप इक्विटी के साथ साथ कमोडिटी में भी एक्सपोजर ले सकते हैं जी जी जी।
तो और थोड़ा सा डाइवर्सिफाइड हो जाएगा। थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद ये चर्चा लगातार जारी है। आपके जहन में भी कोई सवाल है कमोडिटी सेक्टर से जुड़ा हुआ तो आप इस money मंत्र प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। आप सभी का स्वागत है। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक।
गिर कर दोबारा उठकर आगे बढ़ना था मुश्किल, इरादा साफ था, कदमों तले मिल गई मंजिल, मिल गई फिर से रिश्तों की नई मुस्कान, मिल गई फिर से वही पहचान वही सम्मान।
पीएनबी भरोसे का प्रतीक।
पक्की होगी बुनियादें तो हंसे हिंदुस्तान होगा। पहल करो शुरुआत करो, करो तो पक्की बात करो, पहल करो शुरुआत करो, करो तो
वंडर सीमेंट, एक परफेक्ट शुरुआत।
जब मन में हो विश्वास तो मेरे जवान और किसान दोनों होंगे कामयाब।
जॉन डियर, टेक्नोलॉजी का वरदान, नए भारत की शान।
हीरो आप कमाल कर दिए, घर घर में सबने शौचालय बना लिए।
अरे भाई साहब, असली हीरो तो कोई और है। ये लो बच्चों, ये असली हीरो को जाकर के हार पहनाओ।
अरे असली हीरो, अपना हार तो पहन लो।
हीरो?
चाचा हीरो का फर्ज ही तो निभाया, दरवाजा बंद रखे, गंदगी और बीमारी को पहले से बचाया, पहले से बचाया, पहले से बचाया। दरवाजा बंद रखेगा हर कोई, हर रोज हमेशा।
भारत के घर घर में शौचालय खुला, अब खुले में जाना बंद, रखो दरवाजा बंद। और याद रहे, शौचालय का इस्तेमाल और देखरेख हर कोई हर रोज हमेशा।
स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं money MANTRA और आज हम चर्चा कर रहे हैं कमोडिटी सेक्टर की। आगे जाते हुए मानसून की स्थिति पर नज़र रखनी होगी, अर्थव्यवस्था के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है ये पूरा का पूरा क्षेत्र। कच्चा तेल जो है वो थोड़ा सा ज़रूर नरमी दिखा रहा है, लेकिन पेट्रोल और डीजल की कीमतों में थोड़ी सी बढ़त जो है वो बीते दो तीन दिनों में देखी गई है। आगे चलते हुए चूंकि ये बाज़ार के साथ जुड़े हुए हैं तो कच्चे तेल की जो कीमतें हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं ग्राहकों के लिहाज से। एग्रीकल्चर कमोडिटी में आगे जाते हुए जो रिस्क हैं वो ऑब्वियसली मानसून के ऊपर डिपेंड करेंगे। एक क्षेत्र केवल जो बचा रह गया अभी तक वो है बेस मेटल्स का, और अब उस पर चर्चा कर लेते हैं। अब बेस मेटल्स में कहाँ पर आपकी आप लोगों की निगाह है और कहाँ पर रिटर्न बेहतर मिल सकते हैं अगर कोई समझना चाहे?
अजय जी, इसमें काफ़ी फ़र्क आया है जब से यूएस चाइना ट्रेड वॉर हुआ है। अगर चाइना का देखें तो जितनी भी पाँच छः कमोडिटी हैं उसका प्रोडक्शन हो, कंजम्पशन हो, 40-50% जो है वो कंट्रीब्यूशन चाइना का होता है, तो चाइना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, वहाँ स्लो डाउन इश्यूज आ रहे हैं।
हम्म।
दूसरी चीज़ यह है कि जब से ट्रेड वॉर है और यूरोपियन यूनियन में ये ब्रेग्जिट इशू है, दो जो है उससे कोई बहुत बड़ा ट्रेड एग्रीमेंट नहीं हो पा रहा है। तो बहुत सारे देश हैं जिसमें काफ़ी सारे जो ट्रेड एग्रीमेंट्स हैं वो होल्ड पे हैं इन दोनों सिचुएशंस को लेके, रीज़न की वजह से। तो थोड़ा सा यहाँ पे बेस मेटल में हम लोगों ने गिरावट आते हुए देखा, लेकिन कुछ बेस मेटल्स ऐसे हैं जैसे कॉपर में हम लोगों ने बहुत अच्छी मूव आते हुए देखी, लेकिन जो इन्वेंट्रीज है एलएमई में, लंदन मेटल एक्सचेंज में, वो nine years high, nine months high पे है।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से यहाँ पे अगर बेस मेटल की बात की जाए तो एक दो कमोडिटीज़ हैं जो कि यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग कमोडिटी हो सकती है। जैसे कि मुझे लग रहा है कि जिंक, जिंक एक बहुत स्ट्रॉन्ग कमोडिटी है जिसकी डिमांड होती है गैल्वनाइजेशन में। और दूसरी चीज़ ये है कि इसका जो स्टॉक है वो यहाँ पे कम है, डेफिसिट में है। और सबसे अच्छी बात है कि अभी हम लोगों ने इसमें गिरावट आते हुए देखा, काफ़ी तेज़ गिरावट यहाँ पे हुई थी। तो मेरे ख्याल से 208, 205 का जो लेवल है एमसीएक्स में, वहाँ पे अगर ये पोजीशन, अगर ये लेवल मिल जाता है तो मेरे ख्याल से जिंक ऐसी कमोडिटी है जो अगर आप एक महीने के लिए होल्ड करते हैं तो यहाँ पे आपको एक बार 220-22 रुपये का जो लेवल है वो मिल सकता है। और स्टॉप लॉस यहाँ पे यहाँ लगाना होगा आ, करीब 198 का। और ये कमोडिटी ऐसी है कि अगर हम मेगा लॉट लेते हैं तो वन रुपी मूवमेंट पे हमें 5000 का फ़र्क आता है।
हम्म।
तो बिल्कुल सावधानी से करना है, प्रॉफिट ज़्यादा है तो नुकसान भी ज़्यादा है। बिल्कुल एक सौ, दो सौ रुपये का आप स्टॉप लॉस लगाइए, 208 पे आप निवेश करिए और 220 से लेके 22 तक का जो लेवल आता है वहाँ पे आप प्रॉफिट बुक करिए।
अहमदाबाद चलते हैं, हनुमान जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस प्रोग्राम में। नमस्कार हनुमान जी, कैसे हैं आप? सवाल कीजिए।
बस बढ़िया साहब, मेरा सवाल ये है, मेरे पास में म्यूचुअल फंड है और मैं अभी तक होल्ड इसलिए किया हुआ, मुझे कुछ अपना डेट है, मतलब जो लोन है वो चुकाना है।
हम्म। जी। हम्म।
तो मुझे ये कहा गया था कि इलेक्शन के बाद में ये बेचना आप, उस समय अच्छा भाव हो जाएगा।
हम्म।
तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या अब राइट टाइम है या मुझे और भी कुछ वेट करना चाहिए उन सबको बेचने।
अभी आपने भाव देखा अपना एनएवी सर?
मैंने <laughs> मैं तो यार डॉक्टर हूँ और ज्योतिषी हूँ, मैं अभी इतना बिजी रहता हूँ कि मैं ये सब देख ही नहीं पाता हूँ।
<laughs> जी अच्छा। हम्म।
मेरे को तो आप सरीकों से गाइडेंस बेस ही करता हूँ, वो जिसका म्यूचुअल फंड है वो ही मुझे गाइड करते रहते हैं।
जी।
बट आपका ये money मंत्रा प्रोग्राम देख रहा हूँ टीवी पे, तो इसलिए मैंने कहा आपसे पूछ लेता हूँ कि मेरे लिए कौन सा समय ठीक है।
कितना कितना समय हो गया आपको सर?
वो सारे म्यूचुअल फंड मेरे, वैसे तो म्यूचुअल फंड दस पंद्रह जब से ये चला है, जब से कुछ और कुछ करते हैं, बट अभी वाला जो स्टॉक है उसमें करीबन तीन साल से ऊपर हो गया सबको।
जी जी। ठीक, और किस सेक्टर में आप, वो इन्वेस्टमेंट हो रहा है म्यूचुअल फंड का? कौन सा है स्पेसिफिक याद है आपको?
तीनों ही देखिए, तीनों ही है। वैसे H D F C two hundred भी है और वो बहुत सारे हैं, आईसीआईसीआई के बहुत है, प्रूडेंशियल है, डायनेमिक ग्रोथ है, एसबीआई के बहुत है मेरे पास में।
जी।
और एक वो।
तो ओवरऑल ओवर ओवरऑल तो यही आ, समझ में आ रहा है कि अगर मार्केट बहुत हाई है तो आपको फ़ायदा हो रहा होगा। फिलहाल मेरे ख्याल से फंड स्पेसिफिक इनको जाना पड़ेगा,
फंड स्पेसिफिक जाना पड़ेगा, एक्सपोजर किस किस सेक्टर में है, क्योंकि सर मार्केट तो बिल्कुल हाई पे है, यहाँ पे हाईएस्ट लगाया इसने चालीस हज़ार बारह हज़ार निफ्टी ने लगाया है, लेकिन सेक्टर वाइज जो परफॉर्मेंस होता है वो अलग अलग होता है, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो या बैंकिंग हो।
हम्म।
तो यहाँ पे आपका किस सेक्टर में एक्सपोजर है वो देख के आपको यहाँ पे करना होगा। और जहाँ तक आप तीन साल का नज़रिया आपका रहा है, ड्यूरेशन रहा है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पे पॉजिटिव आपको रिटर्न्स यहाँ पे आ रहे होंगे, अच्छे रिटर्न्स एक बार आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। आपने गोल्ड ईटीएफ की चर्चा की थी, यहाँ पे गोल्ड ईटीएफ में बस मैं थोड़ी सी होल्ड करने की सलाह दूंगी, क्योंकि यहाँ पे आ, मेरे ख्याल से थोड़ा सा करेक्शन आया है और अगर आप दो से तीन महीने रुक जाते हैं तो आपको एक बार थर्टी टू थाउजेंड तक का लेवल मिलेगा। तो गोल्ड ईटीएफ में एक बार आप होल्ड करिए और बाकी जो म्यूचुअल फंड्स हैं एक्सपोजर यहाँ पे सेक्टर वाइज होता है, तो जिस सेक्टर में आपको अच्छे रिटर्न्स आ रहे हैं एक बार उसमें प्रॉफिट बुक करिए, क्योंकि इतने हाई पे मार्केट एक बार करेक्ट होती है और उसे हम हेल्दी करेक्शन की तरह ही लेते हैं, क्योंकि जब तक निचला स्तर नहीं आएगा दोबारा यहाँ पे निवेश जो है वो बनना मुश्किल हो जाता है।
शुरुआत। देवेंद्र जी चित्रकूट से हमारे साथ जुड़े, उनका सवाल लेने की कोशिश करते हैं। देवेंद्र जी, क्या आप हमारे साथ हैं?
जी हाँ जी।
नमस्कार, मेरी आवाज़ मिल रही है आपको? देवेंद्र जी, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
जी सर। हेलो सर सर मैं दो तीन बुक लिखा हूँ और हेलो।
हम्म। जी जी बताएं।
जी सर मैं आपको सुन पा रहा हूँ। नहीं सर मैं दो तीन बुक लिखा हूँ और उससे सर मुझे मतलब आगे प्रकाशित करने से कैसे करूँ मैं?
<laughs> बहुत धन्यवाद। ये money मंत्र प्रोग्राम है सर, कमोडिटी का जो सवाल है वो हम ले रहे हैं। आपके किताब के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, और आप किसी पब्लिशर के पास जाइए, पब्लिश कीजिए। और फिलहाल इस प्रोग्राम में आने के लिए धन्यवाद। चलते चलते क्या आपका आउटलुक है, और अगर कोई शुरुआत करना चाहता है कमोडिटी इन्वेस्टमेंट में क्या कर सकता
अ, मुझे लग रहा है कि कमोडिटी इन्वेस्टमेंट पे शुरुआत के लिए कि थोड़ी सी यहाँ पे नॉलेज लेके चलनी होगी मार्केट की। और एक ये भी मैसेज है कि इन दो तीन सालों में जब से सेबी के अंडर में कमोडिटी मार्केट आई है, काफ़ी सारे अच्छी यहाँ पे अच्छे बदलाव आए हैं, म्यूचुअल फंड्स आ रहे हैं, यहाँ पे पीएमएस को अलाउ किया गया है। अब यहाँ पे लग रहा है कि धीरे धीरे बैंक्स एफ पी आईज को भी अलाउ किया जाएगा, इंडाइसेस भी आएंगे, ऑप्शंस आ गए। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे इक्विटी के साथ साथ आप कमोडिटी में भी एक्सपोजर लीजिए। और जब मार्केट का एक इकोनॉमिक साइकिल होता है, business साइकिल आता है, जब यहाँ पे इक्विटी में करेक्शन आएगा तो यहाँ पे आप कमोडिटी के जरिए यहाँ पे आप अपने फंड को बैलेंस करके चल सकते हैं।
तो संतुलन यानी बैलेंस आज के money मंत्र का एक जो जिस्ट है वो निकल करके आया। बहुत धन्यवाद वंदना जी वक्त निकालने के लिए, और आप लोगों का भी धन्यवाद जिनके हम सवाल शामिल नहीं कर पाए। कोशिश कीजिए अगले हफ्ते आप फिर, लेकिन सवाल उसी टॉपिक पे कीजिए प्लीज़, जो टॉपिक जो हमने चुना है उस दिन के लिए। इसके लिए आपको लगातार बने रहना होगा। फिलहाल पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।